तरन तरन की अनाज मंडियों में गेहूं की सरकारी खरीद चल रही है जिसके बारे में जब मंडी के आड़कियों से बात की गई तो उन्होंने बताया कि अनाज की मंडी में बहुत सारी कमिया हैं जिसमें लिफ्टिंग की भी कमी है और साथ ही अनाज की बोरियां खुले आसमान में खुली पड़ी हैं जो की बारिश आने के बाद खराब हो जाती इसी के बारे में जब उन्होंने डीसी परदीप सबरवाल को बताया तो उन्होंने कहा कि गेहूं के सरकारी खरीद के समय मंडी में हम सुनिश्चित करेंगे कि कोई भी कमी ना रहे और जो भी कमी है उसे हम जल से जल पूरा करेंगे तरंतारन से सरब जित सिंग की रिपोर्ट लाइव अम्रेट सार क्योंके तोभी बेंदे जे रोजी बारशा आई है स्वेरेवी बारशा आ इनी चामनूँ या इनी ए जेरा ठेंडर है वो बहुत गलत बंदय आ होना दे घालेवेचय आभे इना वो मंग कर देंग अभी जड़ी जेक लिए ठीकचाई कर नना को यह ना कोई भी रिड़ा र करेट लब लूब गे थले करेटा दे माल लाया वा और अलाद माड़े या मैं परदा अनका नेर्शिंग देऊं आकी एसेशन दाना मनी तर्मदान कानकदी परचेज जड़ी बार्दानाव पहला ठीक रहा सही चल्दा रहा बढ़िया फोगी परचेज होना हो तो बड़ी है सब्सक्राइब परचेज जड़ी यो लिफ्टेंग दिया फोगी प्रशाशन दो बेंज़ी कार दें कि ठेकेदानों कहके लिफ्टेंग जड़ी समय से कराई जावे तांकि सरकार्दा एड़ा ख्रीद्या आया माल आया कांकिया वो खराब नहों वे सही समय से किता मज सब्सक्राइब परचेज नहीं का सब्सक्राइब तरन तरन जिले देवेच कोई सत लख एमटी जड़ी है कनक ओ आउंदी जड़ी आस है जेस देविचों सदा एक पंज तक दा राइबल है ओ तिन लख तर्याल तरताली है एमटी ओ आ चुकी है जेस देविचों सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन के लिए पहल आइकन तबाना ना भूलें आपका हर कमेंट हमारे लिए प्रत्साहन का काम करता है करता है